का जो फ़र्स्ट क्लास था वो यहीं पे था। सुरेश भाई यहाँ पे खाली दस दिन के लिए ही पढ़ाई करने के लिए आए थे, लेकिन इधर तड़को आविदा है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो, केम सो, कैसा है? तो मैं तो एकदम मौज में हूँ और आई होप आप सब एकदम मौज में होगी। तो अभी तो सीधे हम घर पे नहीं, अभी सीधे खेत में आ चुके हैं। आप पीछे देख सकते हैं हरी भाई उधर सामने गन्ना कट रहा है और इधर है माला भाई और इधर है सुरेश भाई। तो मैंने बोला आज व्लॉग की शुरुआत यहाँ से करेंगे और आप बहुत बोलते हो कि माइक का यूज़ करो, तो आज साथ में माइक भी लेके आए हैं और स्पष्ट दिख रहा है। तो इस व्लॉग में आपको बहुत हमारे बारे में भी जानने को मिलने वाला है, तो व्लॉग में आखिरी तक बने रहे। और फर्स्ट टाइम हम इस व्लॉग का लाइक एम रखने वाले हैं, तो इस व्लॉग का लाइक एम है पाँच हज़ार। खाली पाँच हज़ार लाइक है, तो आप फटाफट से पहले तो इस व्लॉग को लाइक कर दीजिए, बाद में आगे वॉच कीजिए। तो बहुत कुछ हम हमारे बारे में इस ब्लॉग में बताने वाले हैं। तो अभी फटाक से जो पहला है गन्ना भर लेते हैं, क्योंकि अभी ये देखिए पीछे पूरा खेत है वो हमने खाली किया है। अभी आखिरी वाला जो इसमें लगभग आज फाइनल एक ट्रैक्टर भरेंगे तो आज फाइनली जो खेत है वो फिनिश हो जाएगा। तो फिर अभी फटाफट से भर लेते हैं और फटाफट से आगे बढ़ते हैं। चलिए तो रख जो। तो फाइनली जो है अभी यहाँ का जो खेत है हो गया पूरा खाली और थोड़ा सा इतना इतना गन्ना बचा है, तो अभी फटाक से वो काट के फटाफट भर लेते हैं और यहाँ का काम हो गया फाइनल। अभी निकलते हैं घर के लिए, लेकिन ये भरने के ज़्यादा टाइम लगेंगे, दस पंद्रह मिनट लगने वाले हैं। और इधर है अंगूर का बगीचा, आप देख सकते हो, आपको पास लेके जाके दिखाता हूँ, क्योंकि इसमें अंगूर बहुत है, क्योंकि मैंने आज तक बहुत सारे बगीचे हैं लेकिन इसमें जितने अंगूर है वो दूसरे बगीचों में मैंने नहीं देखी है। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा अंगूर है इसमें, देख सकते हो आप। अभी इसको टाइम है थोड़ा सा, पंद्रह तो बीस दिन के दो दो नहीं दो वीक ले सकता है, दो वीक या नहीं तो एक महीने के अंदर ये पूरा का पूरा जो बगीचा है वो आ जाएगा। पूरा जो पूरा का पूरा बगीचा है वो सेल करने के लिए आ जाएगा। और इधर है बावड़ी, और इसमें दवाई होती है जो कि इसमें पहले डालते हैं और पानी डाल के मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद ये बगीचों के जो अंगूर है, अंगूर पर फवारा जाता है वो दवाई को। और इधर बावड़ी है, लेकिन बावड़ी में बहुत खोल, अंदर पानी है, बहुत पानी है अभी तक तो। तो चलिए।
Love of mine.
Time has come to say goodbye. No matter where we go.
और ऐसा देखा जाए तो ये बगीचा बहुत बड़ा है, आप देख सकते हो सामने भी। लगभग वहाँ से तो वहाँ तक है, लगभग मेरे ख्याल से पाँच छः छः एकड़ में ये पूरा का पूरा बगीचा फैला हुआ है और बहुत बड़ा है। और ये देख सकते हैं आप, ये ब्लैक नहीं, ये ऐसी रहेंगी क्योंकि ये ब्लैक वाली अलग होती है, ये ऐसे ही ग्रीन रहेंगी। और अभी तक तो ये खट्टी है, लेकिन पंद्रह बीस दिन में इसमें शुगर आ जाएगा, तभी खाने का मज़ा आएगा, क्योंकि अभी तो खट्टी है, अगर खाई तो आ, सर्दी हो सकती है। <laughs> और सामने देख सकते हो आप, आ, सामने जो है वो यहाँ पे हम इनको पोल्ट्री फार्म बोलते हैं, लेकिन वो मुर्गी का फार्म है। लेकिन अभी उसके अंदर मुर्गी नहीं है, क्योंकि उन्होंने मुर्गी जो है सेल कर दी है। हाँ, मुर्गी जो पूरी की पूरी मुर्गी है वो सेल कर दी है। और नीचे जो आप देख रहे हैं वो मुर्गी का गोबर है। और जो पशु आहार, पशु आहार होता है मुर्गियों का, वो भी नीचे कुछ वेस्ट हो जाता है, तो वो दोनों मिक्स होके वैसा बन गया है। और इसके अंदर जो सामने दिख रहा है, इसके अंदर वो पशु आहार डाल देते हैं। और एक में, हाँ, इसमें देख सकते हैं, इसमें नली है, तो इसमें पानी डाल देते हैं। और इसमें जो पशु आहार होता है वो डाल देते हैं। वो डालने के बाद इनको नीचे छोड़ देते हैं। नीचे छोड़ने के बाद जो ये पूरे के पूरे जो है सब एक बार सुबह में भर देते हैं। और पूरे दिन जो मुर्गी है वो खाना खाती है, पानी पीती है, खाना खाती है, पानी पीती है। रोज़ सुबह यही काम होता है, सुबह उठ के भर देते हैं और शाम तक वो ख़त्म ही नहीं होता, क्योंकि ये ऐसा सोचा जाए तो लगभग ये पाँच छः लीटर का हो गए एक ही। और ऐसे बहुत लगाए हुए हैं बकेट, देख सकते हैं आप वहाँ तक। क्योंकि मैं इधर इधर बहुत सारी पोल्ट्री फार्म है, तो जब भी हम कुछ चारा लाने के लिए जाते तो हम देखते हैं सुबह सुबह कि क्या करते हैं क्या नहीं, तो हमें देखने को मिल जाता है, इसकी वजह से मुझे इसका पता है। तो इधर आप देख सकते हैं जो कि प्याज का रोप है, उस पर दवाई मारी जाती है। तो आपको ट्रैक्टर बताएंगे। जो ये टंकी है, टंकी में दवाई होती है। और ये इसका ब्लोअर, हाँ ये इसको ब्लोअर बोलते हैं। तो इसमें भी दवा होती है, लेकिन इसमें कम बैठती है, तो इनकी वजह से इन्होंने एक्स्ट्रा ये बिठाई के लिए ले। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कुबोटा। और इधर सामने देखिए जो कि वो किसान भाई है, वो अभी प्याज में दवाई जो है वो मार रहे हैं। अभी थोड़ा कुछ ही दिनों में ये यहाँ से इसको निकाला जाएगा और सामने जो वो खेत है उसमें प्याज लगाई जाएंगी। तो इसके लिए पहले इसका रोप लगाना पड़ता है, देख सकते हैं आप। और अपना ट्रैक्टर तो अभी तक वहाँ पे भर रहा है, तो अभी निकलते हैं आगे।
Has come to say goodbye. No matter where we go, I'll be there for you. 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 I'll be there.
तो ट्रैक्टर यहाँ पे खड़ा है और आपको आज सुरेश भाई जो है उस सुरेश भाई की स्कूल आपको बताएंगे, जो कि हम यहाँ से गुजर रहे थे। तो सुरेश भाई की जो स्कूल है हमें दिख गई, तो मैंने बोला चलो व्लॉग में आपको उसके बारे में भी थोड़ी सा थोड़ी बहुत जानकारी दे देते हैं। तो अभी चलते हैं सुरेश भाई की स्कूल की तरफ। सुरेश भाई तू इधर क्या पानी पीता था क्या? हाँ सुरेश भाई इधर पानी आया।
वहाँ झूला झूलता था पहले, ये पानी का नहीं था, ये अभी टंकी की है।
हाँ।
पहले देखो टाकी में पानी पीता था मैं।
हाँ वो सामने वाली टाकी में पानी था और इधर झूला झूलने का था।
इधर झूला झूलने का, इधर से चढ़ने का, इधर गिरने का।
<laughs> तो ये सुरेश भाई का स्कूल है, देख सकते हैं आप। बालवाड़ी में तो पहले में तो फर्स्ट से फोर क्लास तक की यहाँ पे पढ़ाई होती थी।
पहले पहले।
और इसका नाम तो मुझे पता नहीं, मैं नाम बता इसका क्या है?
ये स्कूल का नाम है जिला परिषद प्राथमिक शाळा रानमळा, तालुका निफाड, जिला नासिक।
हम्म।
यहाँ की वन से फोर तक क्लास पढ़ाई जाती है, यानी पहली से चौथी तक जो क्लास है वो भरते हैं।
हम्म।
चलो आगे मैं दिखाता हूँ आपको।
हम्म।
यहाँ जो है निफाड़ तालुका का मैप लगाया हुआ है। यहाँ ये देखो, ये हमारा गाँव है चितेगांव, ये रानमाळा की यहाँ का लोकेशन है, इधर स्कूल का है।
हम्म।
ये निफाड़ तालुका के लिए है। इधर है स्वामी का, ये स्वामी विवेकानंद है, इधर विनायक दामोदर दास सावरकर है, इधर है लोकमान्य टिळक, और इधर है सावित्रीबाई फुले, इधर है महात्मा ज्योतिराव फुले, और ये जो है कि सरस्वती माता का फोटो है, इधर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है, इधर सुभाष चंद्र बोस है, इधर छत्रपति शिवाजी महाराज है, इधर हमारे देश के पहले जो पीएम थे यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू है।
हम्म। हम्म, और इधर महात्मा गांधी,
और इधर है ये महाराष्ट्र राज्य का जो मैप है, महाराष्ट्र स्टेट का मैप पूरा लग यहाँ किया हुआ है, नोट किया हुआ है, यानी एडिट करके लगाया हुआ है।
हम्म। हाँ हाँ अच्छा अच्छा। तो सुरेश भाई का जो ये वाला था, हाँ, तो सुरेश भाई का जो फर्स्ट क्लास था वो यहीं पे था।
ये वाला था।
सुरेश भाई यहाँ पे खाली दस दिन के लिए ही पढ़ाई करने के लिए आए थे, लेकिन एक दिन भी आए तो भी स्कूल उसकी वजह देखा, हाँ मेरी यही स्कूल है जहाँ पे हम गए थे। सुरेश भाई ने खाली दस दिन ही पढ़ाई की, उसके बाद सुरेश भाई कभी पढ़ाई करने के लिए नहीं गया। और मेरे बारे में भी बताऊंगा अब, लेकिन आपको आगे बताऊंगा मेरे बारे में कि मैंने कितनी पढ़ाई की है और क्या की है। तो अभी आपको I hope ये स्कूल तो आपने पूरा का पूरा देख लिया। ये जो गांव के बाहर ये स्कूल है। तो अभी यहाँ से हम सीधे अभी घर के लिए निकलते हैं। सामने हमारा ट्रैक्टर पड़ा हुआ है, तो चलो अभी निकलते हैं। चलो सुरेश भाई।
I'll be there for you. I'll be there for you.
तो फाइनली जो है अभी हम घर पे आ चुके हैं, घर पे नहीं वाड़ा पे आ चुके हैं, ट्रैक्टर नीचे है। और अभी सुरेश भाई की पढ़ाई के बारे में बात की जाए तो सुरेश भाई की पढ़ाई हुई है, पर कितने कितने साल तक पढ़ाई?
दस दिन।
दस दिन के लिए सुरेश भाई पढ़ा हुआ है वहाँ पे। और मेरे फ़ोन पे फ़ोन आ गया, अरे भाई फ़ोन उठा, बाद में आता हूँ। तो दस दिन के लिए जो सुरेश भाई है उसकी पढ़ाई हुई है, उसके उससे ज़्यादा पढ़ाई सुरेश भाई की नहीं हुई है, क्योंकि सुरेश भाई बाद में गया ही नहीं, उसको बहुत भीड़ पड़ता था, क्योंकि एक दिन वहाँ के जो इनके गुरुजी है उन्होंने इन्होंने कुछ गलती की तो थोड़ा सा पीट दिया भाई, तब से गया ही नहीं। और मेरी पढ़ाई के बारे में बात करें, भाई तू जा सकता है अभी ट्रैक्टर खाली कर, मैं उनसे बात कर लेता हूँ। <laughs> तो अगर मेरी पढ़ाई के बारे में अगर बात करें तो मेरी कुछ पढ़ाई नहीं हुई है, क्योंकि सन उन्नीस सौ बयानवे में मेरे मम्मी और पापा दोनों गुजरात से महाराष्ट्र में आए थे। तो जब इधर आने के बाद हम इधर नए नए थे, तो इसकी वजह से इनको, मेरे जो मम्मी पापा है उनको सबको डर लगता था कि नई जगह है और बच्चे को कहाँ स्कूल पे भेजते हैं, कोई उठा के लेके जाएगा। अब आप ही बोलो मेरे को कौन उठा के लेके जाएगा, काला कल उठा को। <laughs> नहीं तो सही में यही बात थी कि इनको डर लगता था कोई उठा के लेके जाएगा, तो इसकी वजह से मेरे को स्कूल भेजा ही नहीं गया। तो उसमें ना तो मेरी गलती है ना तो घर वालों की गलती है, क्योंकि उनको भी डर लगता था, क्योंकि कहीं और से नई जगह पे आते तो हर किसी को डर लगता है। अभी नहीं है ऐसा, लेकिन वो वो टाइम अलग था। अभी उसको लगभग तीस साल हो गए हैं, तो वो जो टाइम है वो अलग था और अभी का टाइम अलग है। अभी कहीं डर नहीं, लेकिन तब डर लगता था कि नहीं कहीं ना कहीं कोई लग गया था, क्योंकि इधर जो बस्ती है बहुत कम थी, तो लोग भी कम दिखते थे, तो इसकी वजह से डर लगता था उनको। इसकी वजह से मैं स्कूल ही नहीं गया, मेरी जो पढ़ाई है वो हुई ही नहीं है, क्योंकि मैं आपको जो बताऊंगा सच ही बताऊंगा कि मेरी पढ़ाई बिल्कुल नहीं हुई है। लेकिन आ, मैं हिंदी, मराठी, इंग्लिश सब कुछ पढ़ लेता हूँ और टाइप भी अच्छी तरह से कर लेता हूँ, क्योंकि पहले से मेरे को जब मेरे को समझ में आने लगा, और बहुत सारे मेरे दोस्त थे, उन्होंने उनके पास जब एंड्रॉयड फ़ोन थे तो वो बोलते थे कि अगर ये फ़ोन चलाना है तो उसके लिए आपको पहले तो शिक्षण करना पड़ता है, पढ़ाई करनी पड़ती है। तो मैंने बोला यार मेरी तो पढ़ाई हुई ही नहीं है, और जब बड़ा हो गया था मैं तो अभी फिर से पढ़ाई भी नहीं कर सकता, मेरा जो टाइम था वो निकल गया था। तो उसके बाद में मैं एक जो आलकम्पी होती है ए बी सी डी की, वो घर पे लेके आया और लगभग मैं तीन महीने घर पे ही बैठ के उसे पढ़ता रहा। और फाइनली तुमको बोलता हूँ, तुम्हारा भाई को आज पढ़ने में सब कुछ आता है। और मेरे में इतना तो टैलेंट था कि मैं ये कर सकता हूँ तो मैं कर सकता हूँ। और आप भी अगर ठान लो तो कुछ भी कर सकते हो। तो मेरे को आप सब मेरे जो दोस्त हैं, इस मेरा जो ब्लॉग बहुत छोटे छोटे बच्चे भी देखते हैं तो उनको मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि आप पहले तो पढ़ाई करो, पढ़ाई के बाद जो भी आपके विचार है वो आप कर सकते हैं, लेकिन पढ़ाई का जो एक बार समय निकल जाता है तो बाद में वो समय नहीं आता है। आज मैं खुद खुद पछता रहा हूँ कि मैंने जब जब मेरी पढ़ाई हुई होती, वो गलती से नहीं हुई, लेकिन हुई होती तो आज मैं कुछ अलग ही लेवल पे होता। लेकिन मेरी पढ़ाई नहीं हुई, फिर भी ऊपर वाले ने बहुत कुछ दिया है, क्योंकि उसका टाइम अगर मैं आपके साथ शेयर करूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, नहीं तो उस टाइम की बात करें तो कसम से बहुत बुरे बुरे दिन थे और बहुत बुरे दिन मैंने देखे हैं। तो अभी की हालत अगर बताई जाए तो ऊपर वाले की दया है, भगवान ने सब कुछ दिया हुआ है और बहुत जल्दी आपको देखने को भी मिल जाएगा। और आप सबका तो इतना सारा सपोर्ट है, तो ऐसा ही सपोर्ट बनाए रखिए। શું કરે પણ અહીં વાગે તો પણ લઈ લઈને હાથમાં નહીં તો ને મારશે। पिस्तौला इधर खेल रहा है और इधर टीनू भी है और बकरी के लिए चारा भी लेके आ चुके हैं यहाँ पे। और बाकी तो यहाँ पे सब अभी तक गाय बैठे हुए हैं, अभी खाना खाना है और तुरंत निकलना है। और ये जो अपना नंदा है वो थोड़ा सा दुबला हो गया है, देख सकते हैं आप। और ये नंदा की जीभ <laughs> पीठ पे जीभ आई है नंदा की। और सामने है कुट्टी, और कुट्टी ने अभी तक बच्चा नहीं दिया है। अबे कुट्टी यार बच्चा आज तो दे दे यार, आज दे दे। तो कुट्टी ने अभी तक बच्चा नहीं दिया है, देख सकते हैं आप। और लगभग लगभग आज आज मुझे लगता है रोज आज आज बोल के मैं भी परेशान हो गया, लेकिन मुझे लग रहा है आज बच्चा दे देंगे। तो अभी चलिए इस व्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं, क्योंकि और बहुत काम है और कल का व्लॉग है, कुछ नया बनाएंगे। आ, शायद अगर टाइम मिल गया तो कल हम गाय चराने जाएंगे तो उसका ज़रूर से व्लॉग बना देंगे। तो अभी मिलते हैं कोई नए व्लॉग में। जय श्री कृष्ण।